नमस्कार फ्रेंड्स जली सैजो देगे ओनलाइन नहीं नमस्कार नमस्कार बुड़ इवनिंग आ तो टाइमिंग अपना नो बजी गाए था गुड़ इवनिंग एक बार जुड़ दें सारे फिर क्लास स्टार्ट करते हैं नहीं अरे सोच कुछ नहीं रहे है अने ले बस क्लास स्टार्ट करने वालने लेकिन कुछ और जुड़ जाए देखें गुड़ इवनिंग मेंदर बहुत दिनोबाल में कमेट गया रहे है हाँ तो भै काउन्ट डाउन अपना शुरू हो चुका है सुल्तान सिंग हलो एस्टिवरी गुड़ इवनिंग तो करते हैं अपने क्लास स्टार्ट परस्ट कुस्ण आया अपने पास में निर्वात में प्रकास की गती है तो निर्वात में प्रकास की गती क्या होती है जल्दित से कमेंट बोक्स में डालो देगें लिखो बिर्मदेव हलो है आप फस्ट कुस्ण अपने पास में आ गया भी नमस्ते नमस्ते सुरूपी निर्वात में प्रकास की गती है बिल्कूल easy question है आपके सामने जो screen है उस पे बिल्कूल easy question है तीस question है और प्रकास से related है बहुत ही important है इसलिए ध्यान से समझना है और ध्यान से जो option है वो आपको हाँ ए लिखा है अनिल कुमावत मेंदर कासल A सुनिता वी A जल्दी करो जल्दी कमेंट करो देखें निर्वात में प्रकास की गती तैजल न्यू सॉंग A बिंदू चोधरी A सुरूपी चोधरी है हाँ वई बिल्कुत सही है अपना जो प्रकास की गती है वो होती है तीन इंटू टेन की पावर एट मिटर परतिस सेकिंड ये है निर्वात में गती अब जो जल ठोस होती है उनमें इसकी गती अलगे लग होती है दोनी की बात नहीं करें यहाँ पर बात करें सारे क्यूसन से हो प्रकास से related है इसलिए आपको ध्यान से प्रकास का ही जो अपने है गती वही बतानी है हाँ बिरम देव है बिल्कुल सही है आप देवों नेक्स क्यूसन किसी अपार्दस्त्री वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह आउसोसित करता है अपवर्तित करता है या परकिनित करता है जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिको देगें टाइप करो जल्दी किसी अपार्दस्त्री वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिसे वह आउसोसित करता है या अपवर्तित करता है या परकिनित करता है हम कोई वस्तु है उसको देखते हैं तो वो किसी जो इन में से कोई एक कारण है उसी कारण के द्वारा हम कोई वस्तु को देख पाते जल्दी से कमेंट बोक्स में टाइप करो देगें S दिवारी C अनिलकुमावत A अउस्वसित करता है शुरूपी चोदरी C प्रावर्तित करता है मेंदर गसल A हाँ, कुछ एक भई अपने साइन्स के इस्टुडेंट से तो वो इस जो अपने हैंने क्वीजी उस पर थोड़ा ध्यान रखना गल्त नहीं होने चीए गुरूजी नेट प्रोब्लम हो रही है नेट प्रोब्लम भई तेरे ही हो रही है याँ पे तो विल्कुल सही है सही है ने सर विल्कुल सही है याँ से तो तो इसका बिलकुल रायट आंस्वर जो है वो है प्रावर्तित करता है यहाँ पें कन्फ्यूजन यह है कि जो पादस्री वस्तू है उसका रंग कई जने ऐसे कहेंगे कि अवसुसित करता है कि उसका रंग है नोक जो कीने होती है वो जैसे कि यहाँ पर मालो किसी प्रश्च है उससे टक्राएगे बाद में हमारी इसमारी पर परतीवी मनता है और वही उसका कलर होता है वह है प्रावर्तित करता है हाँ सिमी चोधरी सी बिल्कुल सही है वही मुखेस बाटी सी सही है अब आते नेक्स क्यूशन पर नेक्स क्यूशन अपना सूर्य की कीणों में कितने रंग होते हैं यह तो हर कोई पता देगा जल्दी कमेंट करो देगें अरे बिल्कुल इजिसा क्यूशन है सूर्य की कीणों में कितने रंग होते हैं कितने रंग होते हैं जल्दी जल्दी करोगे गए हैं 30 क्यूशन से और मैं जल्दी से जल्दी करवाणी कोशिच करना हूं सूर्य की कीड़ों में कितने रंग होते हैं आप वे सिक्स्थ क्लास से जब से साइंस करते हो तब से इस टाइब की क्यूशन से पढ़ते आए होंगे मेंदर गसल साथ बिल्कुल से बिरम देव सी उत्तम देवना सी बिल्कुल से ये सिवराज बाटी साथ ऐस तिवारी साथ बिल्कुल सी उंपरकाय, जंगू साथ बस तो साथ हिए, या पर कोंड साथ रहने वड़ा है आप देखो नेक्स्ट क्यूशन यदी वायू मंडल ने हो तो परत्विस से आकास किस रंग का दिखाई देगा काला नीला नारंगी या लाल यदि वायू मंडल नहीं हो वायू मंडल नहीं होगा तो जो परत्विश्य हम आकास को देखेंगे तो उसका रंग कैसा नज़राएगा जल्दी कमेंट करो देगे हाँ रोई जाट पस बढ़िया है वही हाँ सुनिता भी बी आमुकेस बाटी सी एस तीवरी ए सुरुपी ए सीमी चोधरी ए बिरम देव ए हाँ सुधिर क्या है डी वाह ओम परकास बिरान्या काला गुड़ शुनिता देवना ए बिंदु चोधरी पाँच पाँच क्या है ओम परकास बिरान्या सर जी आजी बोलो सुरुपी चोधरी ए पुतम देवना ए बिंदु चोधरी ए तेजल न्यू ए रोईजाट ए आस्यस चोधरी ए कानाराम ए बिल्कुल सही है इसका ए होता है अब वो क्यों होता है क्योंकि यह जो रंग होता है निला वो होता है परकिनन की वज़े से अब जब आकास में यह जो वायू मंडल नहीं होगा और वायू मंडल में क्या होते है दूलकन होते है अनि यह गेस से होती है अब उन से क्या होता है कि जो सूरी की कीने होती है या पिर भी परकास कीने है वो टक्राएगी वो टक्रारने से परकिनित हो जाती है और परकिनन होने की वज़े से हम क्या कहते हैं कि आकास का रंग निला दिखाई देता है गुड बड़ा लाल नहीं होता है ने कई जड़े लाल कर रहे हैं तो लाल नहीं होता है हाँ बिल्कुल सही है बलेक होता है कि फोटोग्राफी फोटोग्राफी में कौन-कौन से रंग होते हैं जल्दी कमेट करो देखें फोटोग्राफी में कौन-कौन से मुख्य रंग होते हैं मुख्य रंग कौन से होते हैं अरे आपने इडिटिंग की होगी इडिटिंग में कई बारे से नाम आता है कि बाई जो color choice करते हैं हम है तब कि हमें ये कौन सा color लेना है तो उसके according हमें पता चल जाता है कि वापे कौन सा ये दिसे डंग से आपे देखते होने तो आपको पता होगा तो ये कौन है बाई अनिल कुमावत डी बिरम देव शाथ साथ साथ ये क्या है वही जुमर मल रणवा C ओमपरकास ग्यानिया बी तेजल न्यूसोंग D Samsung Galaxy A उतम देवना C सुरुपि चोधरी B Samsung Galaxy B अनुरादा C Samsung Galaxy C ब्रमदेव C Samsung Galaxy D Sunita Devna C रोयज़ाट C तेजल न्यूसोंग D रोयजाट D तो इसमें देखो आप आपने एक एसा नाम सुना होगा भई आर जी बी कहीं नाम पड़ा है क्या आपने जब सही डंग से आपने इडिटिंग की है और आप कोई भी काम करो ने उसको विश्य स्थोर से जैसे कि हम ओनलाइन देखते हैं ओनलाइन कोई भी इडिटिंग करते हैं तो उसको सही ध्यान से देखना चाहिए तो यदि आपने से डंग से देखा है न तो वहाँ पर आपने देखाऊगा कि इस तरह क है कुछ कंदर लिखे होते हैं इससे लिखा होता है आर जी बी नीचे है रेड ग्रीन ब्लू एससे लिखा होता है आर जी बी का मतलब क्या होता है आर का मतलब होता है रेड जी का मतलब ग्रीन एंड बी का मतलब ब्लू तो कौन से सही होगा भई लाल हरा निला लाल का है ला अब देखो नेक्स कुशन सबसे कम तरंग देदरिये वाला प्रकास होता है सबसे कम तरंग देदरिये किसकी होती है वही सबसे कम वेवलेंट सबसे कम वेवलेंट किसकी होती है वेवलेंट करते होने अरे कोई वस्तु कमपन करती है जैसे कि हमें पता है कि इस तरह से कमपन करती है वस्तु उपर नीचे कमपन करती है तो जब वस्तु उपर नीचे कमपन करेगी तो यहां से यह जो दोनों है ने इन दोनों के बीच की द पूरी क्या कहलाती है तरंग देदरिये या फिर इसको बोलते हैं वेवलेंथ चीक है तो सबसे कम वेवलेंथ किसकी होती है वैई लाल पिला निला और ब्येंगनी किसकी होती है रेड एस्तिवारी डी सुनिता डी बिरम देव रेड ओम्परकास आ सुनिता देवना आनिल कुमावत डी ओम्परकास डी सुनिता देवना आसिस चोधरी बिरम देव रेड अनुरादा आ सेमसंग लेक्सी बी, शुरुपी डी, कानारम डी, सिराज बाटी, तेजल नियू सुंग ए, सुनिता देवना ए, उत्तम देवना डी, किरन चोयल डी हाँ, तो सबसे कम जो वेवलेंथ होती है, वो होती है डी, बेंगनी अब बेंगनी कैसे होती है, आपने वो नाम पढ़ा होगा बे नी, आ हे, पी नाला पढ़ाने? अरे पढ़ा है? बे का मतलब बेंगनी, निला, आसमानी, हरा, पिला, नारंगी और लाल तो ये करम है, इस तरंग देदरिय के बढ़ते होए करम में तो सबसे पहले वाड़ा है, उसकी तरंग देदरिय जो है, वो सबसे कम है यानि कि wavelength सबसे कम है और जिसकी कम है वही तो इसने पूचा है किस सबसे कम तरंग देदरी वाला प्रकास होता है तो प्रकास होता है बैंगनी रंग का होता है इसको इंग्लीज में विग्योर भी बोलते हैं वी आई बी जी वाई ओ आर पड़ाओ आपने फूप डे यार हो अ अधिक्तम होता है जश्ट अभी मैंने बताया है इससे पहला वाजो कुशन था उसका जश्ट अपोजिट है जली से कमेंट करो दे गए कि शुरूपी चोद्री डी रोहित रोहित सूव यस सर हां जी बोलिये सेमसंग लेक्सी B, सेमसंग लेक्सी C, शुरूपी चोद्री D, सवास, गुड, रेड, D, C, A, बढ़िया वई, जल्दी कमेंट करो देगे हां मैं अंदर गशल, रेड से ही वई, पियन चोद्री, हां अरे सबको पता है बस जस्क इसके अपोजिट ही तो था, अभी बताया था ने मैंने, क्या बताया था जो कर्म था ने, बेनि आहे पिनाला, जस्क इसके अपोजिट था, जिसमें क्या था लाल, लाल सबसे आगया डंग से इस class को समझा है पड़ा है तो आप इसका answer दे दोगे मुझे जल्दी comment up करो देगे हरा पिला लाल निला पिला लाल निला लाल हरा निला पिला हरा जल्दी comment अरे बिल्कुल सिंपल सा क्यों सना है क्यों प्रकास से रिलेटेड है आज आज गी जो अपनी क्लास होगी ओनली लाइट से रिलेटेड है प्रकास से रिलेटेड है हाँ आप किस अधर पर के रहे हो बई वही तो है अपना अरे क्यूसन चेंज तोड़ी यह फोटोग्राफी वड़ा वही तो है उसमें भी जो मूल रंग ही काम मेली जाते है आरजीबी वड़ा वही है बिल्पूल आरजीबी रेड ग्रिन एंड ब्लू तो कौन सा होगा भई रेड पल्यू एंड ग्रिन सी होगा इसका राइट आंस्वर हाँ तो आते हैं आप एक्स्यंट पर प्रिम्र में परकास के विभी नंगों का वज़न केलाता है प्रि Denn पिर जिम सबने देखा है त्रिकोन टाइप का होता है त्रिदी में होता है और उससे जब प्रकास को जब गुजारा जाता है तो वह विबाजन क्या कहलाता है कि विबाजन पूचा भई कमेंड करो देगें मेंदर गसल C, शुरूपी A, सुनिता देवना C, बिरम देव C, सिमी चोदरी C, मोहन जंगिड D, S जिवरी D, सुनिता A, किरान D, ओम प्रकास बिरानिया D, सुनिता देवना D, जुमर मल रणवा, A, सुरूपी चोदरी D, अनिल कुमावत D, मेंदर गसल, D, अनुरदा D, रोहित, विवर्तन, ओ विवर्तन लिखाए क्या है मोहन जंगिड, D, आसे सुदरी D, हाँ, तो भई, आप ये किसादार प्रकेरे हो, प्रिजम में प्रकास के विविन्हों का विवाजन क्यलाता है, क्या होगा, प्रकास का वन विक्षेपन, अरे वन विक्षेपन क्या होता है, ऐसा प्रिजम होता है, ये प्रिजम मालो आप, इस में से जब ये जो प्रकास कीने होती है, ये गुज़ारदी, गुज़ारने के बाद में एक स्पेक्टर मनता है, जैसे जिसमें लाल, हरा, सब कुछ यह रेखाई होती है यह मैं दो चार लाइनों से काम चला रहा हूं आप लोग समझे ना तो यहाँ से यह जो इस्पेक्टर मनता है इसको बोलते हैं प्रकास का वन विक्षेपन तो जो प्रिजिम है उसमें से प्रकास के विविन रंगों का विभजन विवजन होता है प सबसे अधिक पिला एंड आसमानी कमेंड करो देखेए तो सबसे अधिक किस जो वर्ण है उसका विचलन होता है लाल बैंगनी पिला एंड आसमानी यदि आपने बस सारे क्यूसन से वो एक दूसरे पर डिपर्डेट है प्रकास के कितने क्यूसन मनने वले हैं जितने मनेंगे ने सारे करवा देंगे आथ टेंसन मतलो आप तो बस आप बस यहाँ प अमपरकास दी, श्रुपी, C, अनुरराधाट, B, जुमरमल्जी, A, अमपरकास, बिरानिय, B, शिवराजबाती, B, रोहित्सोव, डाबरा, B, मेंदर गसल, A, श्रुपी, A, रोहित्सोव, डाबरा, B, उत्तम, देवन, B, आसा, कतरिय, B, अंसा, सिवरतन, A, तेजल, नूस, और विल्कुल से यह इसका राइट आंस्वर जो है वो बेंगनी है क्यूंकि जिसकी तरंग देरिये कम होगी जिसकी विल्यंत कम होगी उसका जो विचलन है वो सरवादिक होता है और वो किस रंका होता है इस बेंगनी रंका होता है तो आते हैं नेक्स कुछन पर नेक्स कुछन है परकास की कीरणों का पत्थ दर्साने वाले चित्रों को कहा जाता है जो परकास की कीरणे हैं उनको उनका जो पत्थ है उनको दर्साने वाले चित्रों को कह किया का जयता है किर्ण आरे focus किर्ण पूंज इनिमे से सभी करते हैं ऐसा भी हो सकता है कि यह अलग लग नाम है और उनको साथ में कहते हैं कि जल्दी comment करो देखें A नमर किरणार एक B पोकस C किरण पुंज और D है इनमे सभी Sir योर नेम नाम में क्या रखा है लेकिन फिर भी बता दूँ मैंने नाम मुकेस बाकर है सुरूपी B सुनिता D S दिवारी A आसा A अनियल A अनुलादा A तेजल न्यू A रोहित सोहू A सुरूपी A मोहन जांगिर C तेजल न्यू A ओम परकास बिरानिया C सिवराज A रोहित A किरण A रोहित A सुरूपी A बिरम देव सर जितेंदर सर कहा है वो बैटेकनिकल टीम में है तेजल न्यू सौंग D पर ककासि कीरणों का पत पत क्या होता रास्ता ओर जो दर्साद तहब है आपने देखा होगा की स्तरे से कोई भी परकास की कीरण आ रही है कहां जा रही है कहां नहीं जा रही है जो दरसातने वाला चित्र है उसको क्या बोलते है आरेक नहीं बोलते हैं क्या बस तो किरन आरेक नाम से ही इसकी परिबसा है और नाम से इसका अंसर है आरेक आरेक का मतलब क्या होता चित्र तो वैसे देखा जाई तो और क्या होता है ग्राप में मनाते हैं हम उससे क्या बोलत हैं जल्दी कमेंट कुरो देखें सरसाप नहीं दिख रहा है साप क्लियर नहीं आ रही है क्लियर यह कोई नेटवर्क प्रोब्लम हो सकती है आपकी है जर्म क्लासेज फूल फॉर्म कैसे है आंसर दो बैस का अनिल कुमावत है कि मौन जांगेर सी ओम प्रकास विरानिया एए एस दिवारी ए तुनिता एए नुकेस ए सिवराज भाटी ए जुमर्भल रनवा सी सुछुपी चौधरी ए सुर्जीत विरा बजारनिया भी रोहीत सुहु उडाबरा एक्सुचमालिस से प्येसे हाँ एक सुचम्मालिस प्रिक्सल होगा सही था नेटर रूपर उल्मिन तो और तो कोई दिख रहा नहीं है अनुवादा ए महान ए सुरुपी ए सुनिता ए सुर्जित ए तोहित्सू ए सुरुपी ए उमप्रकास जांगू भी मेंदर गसल ए सर साप नहीं दिख रहा है सब को दिखाए दे रहा है मुझे तो लग रहा है क्वालिटी सेट करो और तो सही है यहां से तो काना राम है अरे बिल्कुल साप आ रहा है ने हाँ परकास की कीरण गमन करती है और वो किस रेखा में गमन करती है करती है jsndhg omla k네 आपने देखा नहीं किया और चोटी ऐए पड़ा था कि प्रकाषए संस्वल्हक अंच्ठ स्ञ difू करते है तो यहां पर जो answer right हो भूगा अब आते नेक्स कुशन पर जब परकास की कीरण हवासे काच में प्रव्यस करती है तो मुड़ जाती है जब परकास की कीरण हवासे काच में प्रव्यस करती है तो मुड़ जाती है अमर आपीलम से दूर बी नमर है अभिलम के निकट्स्टी नमर आपीलम के समानतर और दी है इनी में से कोई नहीं करो देगे भई कमेंट 720 में चला ने नेट ज्यादा जवे हाँ जी सर बिल्कुल सही देख तहा है हाँ बिल्कुल सही है बई साप ने ज़रा रहा है अरे 720 में हाँ 720 में चला हो तो आप 480 तक चला लो वहाँ तक तो साप आजएगा मुझे लग रहा है और साप अरे इतने बड़े-बड़े अक्सर है यार कैसे नहीं लिखाए दे रहे है जाट में हैस ए बिरम देव साप ए ओ साप आ रहा है ऐसा लिखाए क्या ओम प्रकास बिरानिया बी मोहन जांगिड बी शुरूपी सी जुमरमल रणवा बी बिरम देव एक जारस सी मैं हाँ भाई हाँ सुनिता डी एस दिवारी बी सेमसंग लेक्सी जी शुराज बी मेंदर गासल बी सुरूपी दालनिया सी किरन बी जाट महस बी रोईट सो डाबरा बी अनेल कुमावत ए सबात का है अब सबसे बता देते हैं अनुरादा भी अननुरादा भी सुनिता डीव माधियों भी हां तो नींज अविलम यहां से यह हो गया विरल माध्यम और विरल माध्यम से यह जो सगन माध्यम यही तो पुछाना है कि हवा से काच में हवा क्या है एक विरल माध्यम से सगन माध्य में जाएगी तो अभिलम की और मुड़ जाएगी ऐसा होगा अरे जब कोई परकास कीरण होती है जो की वीरल माध्यम से सगन माध्य में जाती है तो अभिलम की और मुड़ जाती है अभिलम के निकट आ जाती है तो इसका राइट आंस्वर क्या होगा अभिलम क जैसे यह आगी जो आप्तित कीरन और यह होगी अप्रतित कीरन जो कि यहाँ पर जैसे कि यह काच हो गया तो सगन माधियम हो गया सगन माधियम हमें साँ अभिलम के निकट आती है और अभिलम से दूर हटती है तो next question देखो बबना परकास के परावरतन के कितने नियम है परका जल्दी करो देखें परकास के परावरतन के कितने यह हो गयान सेमसंग लेक्सी ए नुकेस बाटी गुरुजी एवरिट डे होगी क्लास हाँ बस आप लोग दो रही तो देली ले ले लेंगे देली तो नहीं होगी तो भी दो तिन दिन दिनों बाद में हमेसा होगी है केरन दो मुहान दो अनुरादा दो बीरम देव दो शिराज बाटी दो बीरम दो युमर मुल रनवा सी नुकेस बाटी सी शुरूपी चोधरी दो मेंदर गसल दो ओन प्रकास बिरानिया डी सुनिता देवना दो सुर्जित बिजारनिया दो शुरूपी चोधरी दो जाट मेहस एक बिंदु चोधरी भी हाँ बिंदु चोधरी भी तो आप देखो जो प्रकास के प्रावरत्थन की नियम है वो है आपके दो एक नियम कोण सा है जिसमें आपतित कीरण अब्म और प्रावरतित कीरण तिनो एक खी तल में इस्तित होते हैं, first नियम ये है, second नियम क्या है, ये आपतित होगी किरन, प्रावर्तित किरन होगी, और second क्या है, आपतन कोण इक्वल टू प्रावर्तन कोण, आपतन कोण किसके बरावर्तन कोण की, ये second नियम है, I equal to R था ने, बस वही तो नियम है, आपतन कोण होता है, वो प्रावरतन के दोनों नियम है और प्रावरतन के नियम कितने ऊते हैं है दो फिसन पर प्रकास के सरे नियम है अब अब ये प्रतन का पूछ लिया अब उख पूर than का क्या सड़ेगा है अब पॉर्थन भी का है अगर मुझे भी बताओ मेरे भी नियम तो बताओ आप लोग कि सर केन यू टीच इन इंग्लिस वाओ अपकॉर्स है विए ने डाउट सर फस्ट पड़ाओ चलो ठीक है तो फीर जल्दी कमेंट गरो भई देखें परकास के अपर्टन के कितने नियम है एक दो तीन और चार सुनिता चार चार नियम या चार ओप्सन बात तो एक ही है कैसे भी देख लो आप लिए जल्दी गरो जल्दी गरो देखें कमेंट हाँ इसमें क्या है तोड़ी हाँ रमेश बाकर दो मोहन दो शुराज बाटे चार हाँ तो भाई परकास के अपरतन के भी दो ही नियम है पस्ट वही है अबिलम वालार अप्तित किरन और अपरतित किरन तिनों एक इतल में होते हैं फस्ट नमर वह हो गया अप्तित किरन हो गई यह होगे अभी लंब और यह हो गया अपरतित की रहन तीनों एक तल मिस्तित होते है फिक उसी प्रकार जो सेक नियम होता है वो क्या है से लिकनियम साइन आई अपून साइन आर इकौल टू मुव आपने पड़ा होगा आपतन कोण की जया एंड अपरतन कोण की जया का नेम हुए दो नियम अब आते हैं नेक्स्ट कुशन पर परकास का वेक्स तरोपरतम किस ने ग्याद किया गेलिलियो न्यूटन रोमर और माइचल संग क्या कोई विदेश जुड़ गया क्या बात सर एम फ्रॉम केलिफोर्निया आई वुड लाइक टू अन्डेस्टेंड इट इन इंग्लिश हाँ यू किप इट अप नेक्स्ट क्लास जब भी होगी ने तब इंग्लिश में पटा देंगे वर क्या टेस्ट सेल रियो है की सर हाँ मेंदर टेस्ट इस अले हो ओम प्रकास जांगु सी जुमरमल रणवा ए ओम प्रकास बिरानिया सी मुकेस बाटी ए सुरूपिच्वद्री ए मौंजांगिड ए अनिल कुमाउत ए आव बिल्पुल इसका जो राइट आंसवर है वो है सी रोमर इसमें क्या वा वही आपको एक चीज में बता दूं कि कई बुक्स में आप या फिर आप नेट पर सर्च करोगे तो आपको यह भी मिल सकता है गेलिलियो और यार वो दुर्बिन से रिलिटेड़ था यहां पे उसका कोई योगदान नहीं है प्रकास से हां प्रकास कि यह लगबक 1670 के शक्राइव था उसके बाद में यह जो अपने माइकल से इसने इसने भी ऐसा ही रिससच गया था और उसने भी जो स्टिकमान बताया था और इसने वही मान बताया जो रोमर ने बताया यहां पर जब इस तरे किस्थत्य आजए इने तो हमें सारोमर को ही सभी मना जाएगा क्या जिब देखो पूर्णा प्रावर्तन होता है जब प्रकास होता है विएन मांधियम से सब में 17 की और आप तन कौण क्रांति कोंड से अधिक के साथ सगन माध्यम को और आपतन कोंड से अधिक के साथ विरल माध्यम से सगन माध्यम की और सगन माध्यम से विरल माध्यम की और कमेंट करो देखें कुमावत चेनाराम ए बहुराराम ए सुरुपी सी मेंदर कासल ए रमेश बाकर C, सुर्जित बिजार्निया A, सुरूपी चोधरी A, सिवराज बाटी C, Scott by the way sir you, your haircut is too cool तो आप क्लास लेने आयो या फिर सिमी चोधरी A, अनिल कुमावत D, मोहन जांगीड A, जुमर मिल रनवा A हाँ बिल्कुल सही है, A, इसका right answer है वेरल माधियम से सगन माधियम की और जब आपतन कोण यहाँ पे क्या होता है, और क्रांति कोण क्या होता है कि जब कोई केरन है, वो 90 डिगरी का कोण बनाती है तो यहाँ से जब कोई आपतित कीरन हुई, यहाँ पे यह हो गया अब जब यह जो अपवर्तित हुई, कैसे भी हुई तो अब जब यह क्रांति कोण होगा तो क्रांति कोण यहाँ पे बनेगा यहाँ से आपतित होगी तो यहाँ पे बनेगा और उसे ही क्या कहते हैं पून आंतरिक प्रावर्तन तो आते हैं next question पे इंदर दनुस किस कान से बनता है इंदर दनुस किस कान से बनता है कमेंट परो देंगे जल्दी इंदर दनुस शिवराज बाटी A कानाराम A सिमी चोदरी B S तिवारी D कमेंट जल्दी करो भई अटारे क्युशनी विया भी तक जुमरमल रनुवा B अब क्लास इस्टुडेंट्स आदे हैं कुमावत चेनाराम C ओम्परकास बिरानिया B बहुराराम B सुनिता B सुर्जित B अनिल कुमावत B मुकेस मुकेस भाटी D कानाराम B महन जांगिर B यह जो है इंदर दनुस वो होता है अपवर्तन एंड प्रावर्तन अपवर्तन एंड प्रावर्तन यहाँ पे ध्यान रखना आप अपवर्तन और प्रिक्षेपन भी कहीं पर ध्यावा होता है लेकिन मैं आपको बता दूँ कि जब देखो यह इंदर दनुस का बनता है जब बारिस की हल्की हल्की बुंदें गिर रही हो तो यह जब जैसे कि सूरी की प्रकास कीरन आई इससे टक्राई तक्राने से क्या हो गया इसके अंदर अपरतन भी होगा और अपरतन होने से अपरतन यहां पर हो गया और कुछ कीरने होती है जो कि यहां से टक्रा कर यहां पर इस तरह की जो अपने इंदर दुनुस मनाता है इ लेकिन यह जो है कई जगे आपके दियावा मिल सकता है लेकिन इसको गलत माना जाता है जो प्रावर्तन दियावा है मिराज बनाने वाली प्रगड़ना को क्या कहते हैं वेतिकरण विवर्तन दुर्विकरण पूर्ण आंत्रिक प्रावर्तन मिर्ग मर्चि का मिराज जानते होनों मिराज अरे खायों यह सब गी खाते होंगे सर आई विल बी वेटिंग फॉर यू नेक्स क्लास भाई सर मत तो हटा लो दिखे को नहीं ओ चलो ठीक है बई सर ओप्षन नहीं दिख रहे हैं आप थोड़े साइड में खड़े रहे हैं प्लीज चलो ठीक है बई सब्सक्राइब कोई बात नहीं नेक्स्ट क्लास जब भी होगी तब आपकी चोईस सिमी चोधरी एक नाराम डी रमेस डी बहुराराम डी कि एस दिवारी डी मुकेस बाटी भी हाँ बस आप लोग तो कमेट करते रहो रहे हैं क्लास से जब भी आपको ओगे तब ले लेंगे और क्यूसन भी बहुत अच्छे लेकरेंगे यह भी कंपेटिशन एक्जाम के लिए बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए ज्यांस से पटना इनकोईन है मेंदर कासल डी सुनिता डी मुहंजांगीड सी सुझीत बजारणया ए हां तो वह इसका राइट अंस्वर वो है मिराज atra पूर्ण आंत्रीक प्रावर्तन की गटना होती पूर्ण आंत्रीक प्रावर्तन की गटना जानते होने आप है और एक जो सड़क होती है कि सड़क पर जहांपर गड़ै होते हैं तो घर्मियों में हमें क्या है कि वहां पर पान नज़राता ये वही तो होती है मिराज या फिर रैगीस्तान में आज रना तो वही होती है आहलो यस剛剛 युकिया अप आकास का रंग निला केस से दिकाई देता है वही जल्दी कमेंट गरो हाँ ओम प्रकास बिरानिया ए कुमावत चेनाराम डी सुनिता देवना डी सिमी डी एस दिवारी सी ओम प्रकास बिरानिया सी कानाराम सी जल्दी करो जल्दी करो देगें रमेस बाकर सी गुड कमावत चेनाराम अब गुड करने हैं बेड़तो सारे ही फिरे सी सी करने वाले वैसे भी जुमर्माल रहनवा गुड सी हाँ तो इसका राइट आंस्वर जो है वो है सी परकेनन जब सूरिय की करने आती है तो उनमें परकेनन होता है और परकेनन की वज़े से हम जानते हैं कि जो बेंगली रंग होता है उसका परकेनन सबसे ज्यादा होता है और उसकी वज़े से वो सारे आसमान में फिल जाते है और उसी की वज़े से हमें आकास का रंग है निला दिखाई देता है आप देखो next question next question है यताया सिंग्म में मैं लाल प्रकास प्यूक्त किया जाता है क्योंकि क्योंका रंग लाल है प्राणी लाल रंग पैचान सकते हैं लाल रंग सबसे कम प्रिक्षपित होता है लाल खत्रे का परतीक है करो भाई कमेंट बाउराराम C, एन्रादा C, सुरुपी C, बिंदु C, सिवराज C, मुहन जांगीड A, सुरुपी C, सिमी D, सुनिता D, कुमाव चनराम D, कानराम C, अनिल बाबल D, एस दिवारी D, मुकेस D, सुरुपी D, ओम प्रिकास C, रमेस C, कीरन C, सुमन C, हाँ, तो वह इसका देखो, हाँ, बिल्कुल से यह इसका राइट आंसर जो है वो है C, लाल रंग सबसे कम प्रिक्षपित होता है, देखो, खून का रंग लाल होता है, उसे अपने क्या मतलब क्योंकि प्रसन पुछा याता यात, प्रिक्षपित किया जाता है, क्योंकि खून से कोई मतलब नहीं है, कोई नाता नहीं है, प्रानी लाल रंग पैचान सकते हैं, और जो लाल रंग सबसे कम प्रिक्षपित होता है, हमें पता है कि जो लाल रंग है, उसकी तरंग देदरि सबसे अधिक होती है और वो फेलता नहीं है कम फेलता है इसलिए लाल रंग सबसे कम प्रक्षेपित होता है यानि कम फेलता है बस यही इसका राइट आंसर है तो नेक्स कुशन देखो नेक्स कुशन है सुर्योदे और सुर्यास्त के समय वायूमंडल में लालीमा किस कारण च जाती है लालीमा जल्दी बताओ देखें कमेंट करो कमेंट करो देखें बिंदु जल्दी कमेंट करो देखें बहराराम सी शुर्जीत डी अनेल डी शुनिता डी जल्दी कमेंट करो देखें बहराराम सी शुर्जीत डी अनेल डी सिमीडी गुड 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 बुकेसी अरे साइंस के स्टुडेंट्स कई है गलत आंसर दे रहें वही यह क्या है मामला तो इसका राट आंसर है वहां प्रकास के परकेनन जब सूर्योदे और सूर्यास होता है तर वहां उनल एसेöl होती है क्योंकि जो बाकिरंग होते हैं कि आपने देखा होगा सूर्योदे और सूर्यास के समयं स्टूर्य है वह सब्सें अद्धिक हो जाते हैं इसलिए जो प्रकास के प्रक्रिणन है उसी की उज़े से सुर्योदे और सुर्यास्त के समय लालीमा दिखाई देती है वाई मेडल में चाह जाती है आप देखो next question नेक्स्ट किसने प्रकास के विद्यूत चुम्ब किये सुरूप की खोज किसने की स्नेल, मैक्सवेल, गेलेलियो एंड आइंस्टाइन कमेंट जल्दी कमेंट करो भई देखें सर आप कमेंट्स दिरे पढ़ रहे हो अरे दिरे क्या पढ़ रहे हैं सैथ हो पिरे नेटर प्रोग्लम हो सकती है अरे डेली लाइव क्लास चल जाएगी कोई दिकत नहीं है लेकिन आप लोग बस सपोर्ट बनाई रखो क्या है कि आपको पता है जो मेरी ओपलान क्लास लेते हैं तो भी मैं उनको यही बोलता हूँ कि आप लोग बस कुछ न कुछ बोलते रहा करो तो कमेंट करते रहा करो बस यदि आप लोग कमेंट करते रहोगे तो फिर मुझे कहां दिकत है मुझे तो पढ़ाना चाहिए कैसे भी पढ़ाओ ओपलाइन जो पने पहले मैं यह जो क्लासे लेता हूँ तो उनमें मैं इसलिए ले रहा हूँ ताकि आप लोग देखता हूँ कि किते जुड़ते हैं आज इसलिए मैंने लाइव क्लास ली है तो यह जो प्रकास के विदू चुम्ब किये सुरूप है उसकी सब्सक्राइब करने का क्या तरीका है प्रश नमर है एक प्रिजम से रंगों को अलग अलग किया जा जा सकता है भी है फिल्टर से रूगों को अलग अलग किया जा सकता है तक तर्णों को अलग अलग नहीं किया जा सकता जल्दी काना राम बी सीमी चोदरी सी मोहंजांगर डी हाँ सुनिता ए एस तिवारी ए शुदीर ए जल्दी कमेंट जल्दी जल्दी फास्ट करो दे गए कुमाओ चेनाराम ए अनुरादा ए बहुराराम ए सुमन डी हाँ तो इसमें देखो एक प्रिजम से रहों को अलग अलग किया जा सकता है बिल्कुल राइट आंस्वर है इसका ए एक प्रिजम होता है मैंने आपको बताया था कि प्रिजम है इस तरह का प्रिजम होता है और उसमें से जब सूर्य के प्रकास को निकला जाता है या पिर कोई भी प्रकास से उसको इसमें से निकला जाता है क SG ह 나올 UX यह वह अलग लग रंग इसके है और इस्य से इनको अलग किया सकता है तो इसkan right answer क्या होगा अब आटे नेस्व किश्टे में में वाच्ट-पिक्श सुर्यों गसे यह ही सुरिए दिखाई देंका कारण है परकास का प्रकेडन विवर्तन पूर्णा अंत्रिक प्रावर्तन एंड अपोर्तन कमेंट थोड़ा पास्ट कमेंट करना भई सूर्यो दे से पूर्वे सूर्य का दिखाई देना हाँ ओमपरकास बिराणिया A S दिवारी D कमेंट कमेंट फास्ट अनेल A सुधीर D हाँ वै साइंस लिये तुने न कुमावचिनाराम A कानाराम D जल्दी कमेंट करो भई बौमराराम A सुमन A तो इसका जो राइट अंस वर है वो है परकास का अपवर्तन परकास का अपवर्तन होता है रहे आपने चितर देखा होगा जिसमें क्या होती है पर क्यों होती है परका जो सुर्य किन है वो आती है और वाइव मंडल में अपवर्तन होती है सारे क्यूशन से इपोर्टेंड है इनको ठीक डंग से समझना है याद कर लिए बस क्लास का मतलब यह होता है आप एक तो खुद पड़ोर एक क्लास में देखते होने तो क्लास वाला ज्यदा याद रहता है सुर्जीत सी मुकेस सी मोहन डी सीमी डी एस दिवारी सी पास्ट क्लाब यह कमेट देखें ओमपरकास डी सुनिता डी कहियों के कन्फुजन होने वड़ा है इसमें इसका जो राइट आंस्वर है अनिल डी वो है सुदीर सी हाँ बिल्कुल सही है इसका राइट जो अन्सवर है वो ताप का ताप का पता चलता है भाई भार का ने भी जो तारे के रंग है उससे हम भार का पता नहीं लगा सकते हैं ऐसे नहीं कि रंग देख लिया तो उसका इतना बार है पता लगा सकते हैं क्या और नहीं आकार का पता लगा सकते हैं और नहीं दूरी का उससे पता लगता है तो किसका ताप का अब देखो next question photon किसकी मूलबूत unit है photon किसकी काई है भई सुर्जित C मेंदर D जल्दी comment करो comment करो देखें first question होगे है comment करते रो जेराम D S तिवारी A सुमन B सिमी A इसका जो right answer है वो है परकास की photon कहते है ने परकास photon के रिख में उर्जा को उच्च जित करता है तो photon है वो किसकी कई है इस परकास की कई है ने तो गुर्तवा करशन की है ने वीडियो की है ने चुम्बगत्वय की है क्लियर है आप देखोने एक्सक्यूशन परकास का रंग निर्दारित होता है इसके आयाम से तरंग देदरिय से तिवर्टा से या वेक से परकास का रंग रंग से रिलेटेड मैंने आपको आराम से अभी स्टाटिंग में बता दिया था बस रंग वाले वही रूल से उनके बहार कुछ भी नहीं है रंग आ गया न तो वही रूल से आप अपनाओ द्यान से पड़ो अनिल ए सुरेस सी अनिल कुमाओच सी एस दिवारी बी कमेंड फास्ट सुधीर बी हाँ समझ गए कई जणे गुड ओमपरकास बिरानिया सुनिता बी सुनिता बी कुमाओच चनराम बी महंदर गासल ए अनुवादा बी महंदर हाँ तो इससे पता चलता है तरंग दे रिएकावे आयाम क्या होता है सबसे अधिक्तम जो यह होता है यह वाला कि यहां से अधिक्तम कितना विस्तापन वागो होता विस्तापन और तिवर्ता क्या होती है करता यानि की तेज कितनी गहें और वेग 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 उतीज स्पीड एकांग समय वाड़ी वही लेकिन वेग क्या है एक सदीस रासी है आप देखो इसमें जो है तरंगदेदरी है तरंगदेदरी ही रंस निर्धारित करता है ठीक है आप नेक्ट्ट कुशन है अपने पास मे सिवराजबाटी भी सुरेश विजानियां सी ओंपरका जांगू भी कमेंट कमेंट फास्ट सीमी भी एस दिवारी भी अरे फास्ट कमेंट फास्ट कर भाई जो भी होगा फिर गलत हो चाही सही ए अनिल कानाराम भी हाँ भै संकर कमेंट्स तेरे कम आरे है ओंपरकास बिरानिया भी कुमाओ चेनाराम भी सुनिता भी रमेश तेरे भी कमेंट नहीं आरे है तो इसमें देखो जो विष्ण की वज़े से होता है वो होते है धूलकन होता है उसकी वज़े से विष्ण अधिक होता है वातावन में हमें सा ज्यान रखना विष्ण की वज़े धूलकन होते हैं वायो मिंडल में उपस्त होते हैं उन्हीं की वज़े से विष्ण होता है अब देखो अपना नेक्स्ट कुश्ण और लास्ट कुश्ण प्रकास्त ये फाइबर किस सिद्दांत पर कारिये करता है अप सिद्दांत पर कारिये करता है कमेंट लास्ट फ्रसर कमेंट फास्ट अरे फास्ट करो कमेंट देखें है हावी तो इसका अरे कमेंट दिखा है ने देरे बेपने को इसका जो राइट आंस्वर है वो है दी पूना अंत्रीक प्रावर्तन हाँ बिल्कुल सही है दी पूना अंत्रीक प्रावर्तन की गटना पर ये डिपेंड होता है तो ये अपने थे 30 mcq multiple choice questions of general science कैसे लेगए आपको comment box में जरूर बताएगा और यदी आप लोगों support अच्छा रहा और यदी आप पढ़ना चाहते हो मेरे से तो comment में लिख देना मैं देख लूँगा अच्छे से और फिर है अपनी live class जब भी आप चाओगे तब कर लेंगे ठीक है तो आज के लिए इतना ही दन्यवाद, good bye and sweet dreams तो